नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता है हमारे देश के अंदर 28 राज्य देखने को मिलते हैं। उसी प्रकार अमेरिका के अंदर अगर आप देखेंगे तो टोटल 50 स्टेट्स वहां पर हैं। लेकिन यहां पर एक बिल पास किया गया है जिसके तहत बताया जा रहा है कि washington dc, washington dc को आप कंपेयर कर सकते हैं हमारे देश के अंदर जो national capital territory of Delhi है, मतलब कि ये एक राज्य नहीं है, उसी प्रकार से वहां पर भी एक डिस्ट्रिक्ट की तरह है washington dc, डिस्ट्रिक्ट का नाम है कोलंबस। तो उसको अब 51st state देने का जो दर्जा है वो यहां पर किया जा रहा है। इसके बारे में हम डिटेल से तो जानेंगे ही, लेकिन यहां पर सबसे पहले इसकी एग्जैक्ट जो लोकेशन है वो मैं आपको दिखा देता हूं और इसके लिए हमें जाना पड़ेगा वेस्टर्न साइड। यहां पर अमेरिका, जैसा कि आप देख पा रहे होगे, इसको मैं थोड़ा सा फ्लैट में कर देता हूं। इसमें आप अच्छे से देख पा रहे होंगे कि जो united states है ये टोटल कई सारे राज्यों में बटा हुआ है। जैसे कि यहां पर वेस्टर्न साइड में आपने कैलिफोर्निया के बारे में सुना होगा, नवादा हो गया। ऊपर यहाँ याद रखिएगा एक और इंपॉर्टेंट चीज कि यहां पर कनाडा के साथ एक स्टेट यहां पर जुड़ता है अमेरिका का, इसका नाम है washington. ये एक अलग स्टेट है। यहां पर जो हम बात कर रहे हैं ये हम कह रहे हैं washington dc के बारे में, which is the capital of United States of America. और यहां पर आप देख सकते हो कि ये आपको washington dc और व्हाइट हाउस और जितनी भी चीजें हैं यहां पर united states कैपिटल, ये हर एक चीज इधर ही आपको देखने को मिलती है। इसकी एग्जैक्ट अगर हम लोकेशन की बात करें ना तो ये मैं आपको दिखा देता हूं कि यहां पर जो स्टेट के पास ये आता है, आप देख सकते हैं यहां पर नीचे आपको वर्जीनिया देखने को मिलेगा, ठीक है। यहां पर ये स्टेट है वर्जीनिया और ऊपर ये एक और स्टेट है, यहां पर इसको कहा जाता है मैरीलैंड, ठीक है। और मैरीलैंड और वर्जीनिया के बीच का ये जो बॉर्डर है यहीं पर washington जो है वो आपका सेटअप किया गया है। और यहां पर भी मैं आपको बताऊं तो ये, ये डिस्ट्रिक्ट जो है ना इसको कहा जाता है कोलंबस। यहां पर अगर आप अच्छे से देखोगे डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबस, यहां पर आप देखिए ये लिखा हुआ है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबस। तो ये छोटा सा ये आप पूरा टेरिटरी देखने को मिल रहा है और इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर इसको कहा जाता है सिटी को washington dc. तो अब यहां पर क्या हुआ है कि कांग्रेस के अंदर वहां की जो हाउस है उन्होंने एक बिल पास किया है ताकि washington dc को 51st state के स्टेट जो है बनाया जाए। तो इसको मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि एग्जैक्टली आजादी के बाद से, जब से united states आजाद हुआ 1776 के बाद, उसके बाद क्यों इसको यहां पर स्टेट नहीं बनाया गया था, उसके बाद आगे चलकर क्या-क्या प्रॉब्लम्स देखने को मिली, हर एक चीज देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है यूपीएससी के एग्जाम्स आने वाले हैं, अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो इस साल, अगले साल जब भी, तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं जहां पर आपको कॉम्प्रिहेंसिव वे में Static करंट हर एक चीज एक जगह उपलब्ध करा दिया जाता है। चलिए देखते हैं यहां पर एग्जैक्टली हुआ क्या है। अब इसके अंदर ध्यान रखिएगा, जिस तरह से हमारे देश के अंदर पार्लियामेंट है, वहां पर, अ, हमारे यहाँ लोकसभा राज्यसभा है, तो वहां पर जो अपर हाउस है जैसे हमारे यहाँ राज्यसभा है, इसको कहते हैं सेनेट, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सेनेट के अंदर 100 सीट्स हैं और जिस, जिस तरह से हमारे यहाँ लोकसभा है वहां पर इसको कहते हैं हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स। तो यहां पर इसकी टोटल सीट्स आप देख रहे होगे। तो यहां पर अब वेडनेसडे को बेसिकली क्या हुआ है कि ये जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है, जो लोअर हाउस है, उन्होंने यहां पर ये बिल पास किया है अभी के लिए और कहा है कि जो washington dc है इसको हम 51st state बनाना चाहते हैं। इनफैक्ट आप यहां पर फिर से भी मैप देख सकते हो, मैंने आपको बोला था कि ऊपर नदर्न साइड में ये washington स्टेट है, ये अलग है। यहां पर हम बात कर रहे हैं washington dc की और ये बॉर्डर पर है वर्जीनिया जो स्टेट है और, अ, मैरीलैंड जो ऊपर येलो कलर में ये मैरीलैंड है, दोनों के बॉर्डर पर यहां पर आपको देखने को मिलेगा। तो अभी के हिसाब से आप देखिए तो टोटल यहां पर आपको 50 स्टेट्स देखने को मिल रहे होंगे। ऊपर याद रखिएगा एक और है अलास्का, उसको फिफ्टियथ स्टेट कहा जाता है, कनाडा से सटा हुआ है, आपको पता होगा। तो यहां पर अब क्या हुआ है कि इसके ऊपर वोटिंग हुई है एंड मैं आपको बता दूं कि जो दो पार्टीज हैं वहां पर, एक है आपका डेमोक्रेट्स और दूसरे हैं आपके रिपब्लिकन। रिपब्लिकन वो है जो कि आपका डोनाल्ड ट्रंप से रिलेटेड है और डेमोक्रेट्स बेसिकली जो जो बाइडन है इस समय प्रेसिडेंट, उनसे रिलेटेड है। तो यहां पर रिपब्लिकन जो है उन्होंने इसके अगेंस्ट में वोट किया है पूरी तरह से और जो डेमोक्रेट्स हैं, जो बाइडन की पार्टी है, उन्होंने इसके फेवर में वोट किया है। तो इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा आगे कि क्यों दोनों के बीच में इतना ज्यादा मतभेद है। लेकिन इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री देख लेते हैं कि washington dc को स्टेट क्यों नहीं बनाई, यहां पर क्या हुआ था एग्जैक्टली। तो आपको पता है 1776 में यह आजाद हुआ था ब्रिटेन से, वहां पर भी ब्रिटिश का राज, राज्य था और 13 स्टेट I am sure आपने सुना होगा, वो स्टार्टिंग में बने थे, फिर धीरे धीरे चलकर बाकी भी जुड़ गए थे। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो कि जो फाउंडिंग लीडर्स थे उनका कहना था कि washington dc क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट का काम रहेगा, यहां पर, अ, पूरे, पूरे देश की कैपिटल रहेगी, तो हम इसको यहां पर फेडरल डिस्ट्रिक्ट के तौर पर बनाएंगे, इसको राज्य का दर्जा नहीं देंगे, ये फेडरल डिस्ट्रिक्ट होगा। फेडरल डिस्ट्रिक्ट का मतलब यह है कि डायरेक्टली जो यूनियन गवर्नमेंट है वहां की, ठीक है, अ, उसके अंडर में ये आएगी, मतलब कि जो भी, अ, बिल वगैरह होगा उससे रिलेटेड जो भी, वो कांग्रेस के द्वारा देखा जाएगा। और इसी की वजह से इसका जो डिस्ट्रिक्ट का नाम है, ठीक है, वो रख दिया गया जो एक्सप्लोरर है कोलंबस उनके नाम पर, और जो इनके फर्स्ट यूएस प्रेसिडेंट थे जॉर्ज washington, उन्हीं के नाम पर ये वाला जो सिटी का नाम है वो आपका रख दिया गया। लेकिन यहां पर क्या होता है कि अब आप खुद सोच के देखिए, इसके, अ, इसमें क्या है ना, रिप्रेजेंटेटिव नहीं था, ये सिटी तो था, लेकिन यहां पर लोगों का, लोगों की अगर कोई समस्या वगैरह है, प्रॉब्लम है, वो किसके पास लेकर जाएंगे, तो उसमें बहुत दिक्कत आती थी। तो आगे धीरे-धीरे चलकर यहां पर बहुत सारा डिमांड होने लगा कि हम भी अपने प्रतिनिधि को चुनना चाहते हैं, हम भी चाहते हैं कि washington dc के अंदर उनका खुद का सब कुछ हो। तो स्पेशली नाइनटीन फिफ्टीज के बाद जब सिविल राइट्स मूवमेंट वगैरह चल रहा था, उसके बाद इसकी डिमांड बढ़ गई थी। और फाइनली आप देख सकते हो ट्वेंटी थर्ड अमेंडमेंट के तहत 1961 में यहां के जो निवासी हैं washington dc के अंदर, उनको राइट दिया गया for the voting for the president. जी हां, उनके पास पहले राइट भी नहीं था कि जो प्रेसिडेंट का चुनाव होता है उसके अंदर वो वोट भी नहीं कर पाते थे, लेकिन 1964 के बाद से वो वोट जो है वो देने लग गए। फिर यहाँ पर 1974 में उस सिटी का अलग से काउंसिल और मेयर का भी जो है निर्माण कर दिया गया। और इसके अलावा यहाँ पर जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है, मैंने आपको दिखाया ना, ये हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, यहाँ पर एक मेंबर जो है वो washington dc से भी चुनकर आता है, ठीक है, ताकि इनका प्रतिनिधि बना ले। लेकिन इसमें प्रॉब्लम यह है कि अभी भी उसके पास वोटिंग पावर नहीं है, यहाँ पर कोई बिल वगैरह पास करना है तो वो नहीं कर पाएगा, वो बस वहां जाकर बैठा हुआ है, डिबेट वगैरह में आपका पार्टिसिपेट करता रहता है। लेकिन उसके बाद भी हमेशा से डिमांड उठती रही है कई लोगों के द्वारा कि इसको एक अलग राज्य का दर्जा दिया जाए। 1985 में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाने की कोशिश की गई, फेल हो गया। 1993 में भी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में बिल गया, वो भी आपका फेल हो गया। तो यहां पर इतना डिले के बाद भी आज भी अगर आप देखोगे तो काफी ज्यादा डिमांड रहती है कि यहां पर उसको अलग राज्य बनाया जाए। 2016 का मैं आपको रेफरेंडम बताता हूं, वहां पर 85% लोगों ने फेवर में वोट किया था, मतलब ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी आप कह सकते हो वहां के लोगों की, कि वो चाहते हैं कि इसको अलग राज्य बनाया जाए। और ऐसा क्यों करते हैं? देखिए अगेन यहां पर वही चीज आ जाता है, आपने सुना होगा इस स्लोगन के बारे में, नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, मतलब कि हमारा, हम जब तक चुन नहीं रहे हैं किसी को, हमारा कोई प्रतिनिधि नहीं बैठा है, तो हम टैक्स भी क्यों पे करें। तो यहां पर पहले का ये रिवोल्यूशनरी वॉर्स का स्लोगन था, नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। ये आज भी अगर आप देखोगे वहां के जो नंबर प्लेट्स वगैरह होते हैं गाड़ियों पर लिखे रहते हैं, बहुत सारे हजारों की संख्या में लोग यहां पर लिख देते हैं। सिर्फ लोग ही नहीं, यहां पर जो प्रेसिडेंट हैं जैसे बिल क्लिंटन थे, बराक ओबामा थे, जो बाइडन थे, ये सभी अगर आप देखोगे यहां पर अभी जो बाइडन भी हैं, ये सभी आपके डेमोक्रेट पार्टी से बिलोंग करते हैं। और मैंने आपको पहले ही बोला था कि डेमोक्रेट इसके फेवर में है लेकिन रिपब्लिकन फेवर में नहीं है। और यहां पर आप देख सकते हो इनकी जो कार होते हैं लिमोजिन, वहां पर भी आप ध्यान से देखिए, यहां पर लिखा हुआ है, इसको जूम इन करके टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, ऐसा स्लोगन वगैरह वो लोग अपने गाड़ी में लिखते रहते हैं ताकि वो डिमांड रहती है कि washington dc को अलग राज्य बनाया जाए। लेकिन यहां पर अब क्वेश्चन आता है कि अचानक से फिर से इसकी डिमांड कैसे हो गई है, मतलब कुछ हुआ होगा ना, कुछ तो इसका कॉन्टेक्स्ट होगा। तो पिछले साल मैं आपको बताऊं, आपको याद होगा इसकी चर्चा हुई थी black lives matter, George Floyd अगर आपको याद हो तो ये पूरा मैटर चला था, इसका काफ़ी ज़्यादा प्रदर्शन वगैरह देखने को मिला था कि ब्लैक लाइव्स को यहाँ पर दबाने की कोशिश की जा रही है अमेरिका के अंदर, जो अफ्रीकन अमेरिकन है उनको सही से यहाँ पर ट्रीट नहीं किया जा रहा है। तो क्या है कि अगर आप washington dc के अंदर पॉपुलेशन देखोगे वहाँ के, तो वो करीब 68 लाख के आसपास है इस समय पॉपुलेशन। इसमें करीब आधे से थोड़ा कम आप कह सकते हो जो लार्जेस्ट एथनिक ग्रुप है वो आपका अफ्रीकन अमेरिकन की है। तो यहां पर भी जो ब्लैक लाइव्स मैटर का प्रोटेस्ट है वो आपको washington dc में भी देखने को मिला था। तो उस समय भी इसकी चर्चा होने लगी कि हमें यहां पर अलग राज्य का दर्जा चाहिए। और इसके अलावा जून 2020 में जो डेमोक्रेट्स हैं, उस समय तो क्या था, जून 2020 में प्रेसिडेंट आपके ये डोनाल्ड ट्रंप थे, लेकिन जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है वहां पर जो मेजॉरिटी थी अगर आप देखोगे तो वो आपका डेमोक्रेट्स की थी। तो यहां पर जो जो डेमोक्रेट्स हैं उन्होंने एक बिल भी यहां पर पास कराया था और ये कहा था कि इसको हम 51st state बनाना चाहते हैं। ये पिछले साल की मैं बात कर रहा हूं। और इसका जो नाम है वो हम नाइनटीन सेंचुरी के जो ब्लैक लीडर्स थे, मतलब उसको एबॉलिश करना चाहते थे फ्रेडरिक डगलस, उनके नाम पर जो है वो रखना चाहते हैं। लेकिन क्या हुआ कि सेनेट के अंदर जो डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी थी उनकी मेजॉरिटी थी, तो उन्होंने इसको कैंसिल कर दिया, इसको बिल को रिजेक्ट कर दिया। फिर अब फाइनली क्या होता है, आपको याद होगा सिक्स ऑफ जनवरी को जो कैपिटल हिल है, कैपिटल हिल जो पूरा एरिया है जहां पर कांग्रेस वगैरह बैठती है, लोकसभा जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सेनेट है, वो लोग का पूरा बैठने का जगह है, वहां पर आपने देखा होगा बहुत बड़ी हिंसा हुई थी वहां पर। तो उस समय भी ये हुआ कि ये जो washington dc है वहां पर उनकी जो अथॉरिटी है उनके पास पावर नहीं है कि नेशनल गार्ड को अच्छे से मैनेज कर सके, उनको सिक्योरिटी अरेंज कर सके, क्योंकि अगर वो फुल स्टेट होता तो वहां पर गवर्नर होते और गवर्नर के पास वो पावर होती है, नेशनल गार्ड को लाया जा सकता है, लेकिन यहां पर इनके पास पावर नहीं थी। और इन्हीं सारी चीजों को देखते हुए फाइनली अब थर्सडे को यहां पर यह बिल पास किया गया है, एच आर फिफ्टी वन, ध्यान रखिएगा एच आर फिफ्टी वन ये बिल का नाम है और इसको पास कर दिया गया है। अब प्रोसेस क्या होगा, अब ये हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से तो पास हो गया और इसको आपको सेनेट से भी पास कराना है, जो दोनों चैम्बर्स ऑफ कांग्रेस है वहां से कराना है, और प्रेसिडेंट जो हैं जो बाइडन उनको भी अप्रूवल देना पड़ेगा। तो अब देखिए यहां पर जो बाइडन तो समर्थन में है इसके, जो बाइडन तो कह रहे हैं हम चाहते हैं इसको किया जाए, डेमोक्रेट्स मैंने आपको बताया, लेकिन यहां पर अब हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से हो गया है, प्रॉब्लम थोड़ी सी आ सकती है यहां पर सेनेट के अंदर। सेनेट में क्यों प्रॉब्लम आ सकती है, यहां पर आप देख सकते हो इसके अंदर टोटल हंड्रेड मेंबर्स हैं इस समय, और 50 मेंबर्स अगर आप देखोगे तो एग्जैक्टली रिपब्लिकन के पास है और 50 यहां पर आपका जो है डेमोक्रेट्स के पास, मतलब दोनों के पास एकदम सेम है नंबर। तो, तो यहां पर कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। लेकिन अगर सपोज 50 के 50 जो डेमोक्रेट्स हैं वो इसके फेवर में वोट कर देते हैं, जो कि बताया जा रहा है कि करेंगे ही, तो यहां पर क्या होगा, टाई हो जाएगा दोनों की तरफ से। तो टाई के केस में क्या होता है, सेनेट के अंदर जो वाइस प्रेसिडेंट हैं, याद रखिएगा जैसे हमारे देश में वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू जी ये चेयरमैन होते हैं राज्यसभा के, उसी प्रकार से वहां पर भी जो सेनेट है उसके जो चेयरमैन है वो वाइस प्रेसिडेंट होती हैं, और वाइस प्रेसिडेंट इस समय कौन है, कमला हैरिस हैं। तो इनके पावर पास जो है डिसाइडिंग वोट आ जाएगा, वो अब डिसाइड कर पाएंगे कि क्या इसको करना है कि नहीं। और ऑब्वियस सी बात है वो डेमोक्रेट पार्टी से बिलोंग करती हैं, जो बाइडन के समर्थन में है, तो यहां पर ये अप्रूव कर दिया जाएगा। तो मोस्ट प्रोबेबली बताया जा रहा है कि यहां पर अब फाइनली washington dc जो है वो 51st state बन सकता है। लेकिन एक और लास्ट में क्वेश्चन आपका इनकम्प्लीट है, दैट इज कि डेमोक्रेट्स क्यों चाहते हैं कि washington dc आपका स्टेट बने और रिपब्लिकन उसे डिसएग्री क्यों करते हैं। ये बेसिकली पॉलिटिक्स से रिलेट करता है। हर एक चीज के पीछे जहां पर डेमोक्रेसी है वहां पर पॉलिटिक्स आएगा ही आएगा। बेसिकली क्या है, washington dc में बताया जाता है कि वहां पर जो पॉपुलेशन है वो डेमोक्रेट्स के समर्थन, समर्थक हैं ज्यादा, ठीक है, मतलब कि आ, हमेशा अगर वहां पर वोटिंग होगा तो डेफिनेटली बताया जाता है कि जो डेमोक्रेट पार्टी है वो वहां पर जीत कराएगी, मतलब जो बाइडन की पार्टी जीत कराएगी। तो यहां पर वो चाहते हैं कि अगर ये राज्य बन गया तो अब आप खुद सोच के देखो, अब क्या होता है अमेरिका के अंदर अभी कितने राज्य हैं, 50 स्टेट्स हैं।
और 50 स्टेट्स में चाहे पॉपुलेशन किसी में ज्यादा हो कम हो, डजेंट मैटर, यहां पर इक्वल रिप्रेजेंटेशन होता है। मतलब कि हर एक राज्य से दो मेंबर जो है वो सेनेट के अंदर जाता है। तो यहां पर 50 इंटू टू हंड्रेड है अभी, और अभी ये फिफ्टी फर्स्ट बन जाएगा, मतलब टोटल सेनेट के अंदर मेंबर कितने हो जाएंगे, 102 हो जाएंगे। मतलब कि यहां पर क्या होगा, डेमोक्रेट पार्टी के पास मेजॉरिटी आ जाएगी। मतलब दो मेंबर यहां पर जब आएंगे तो बताया जा रहा है कि ये हमेशा डेमोक्रेट पार्टी ही जीतेगी, लंबे समय से यहीं पर इनका पूरा वो रहा है। तो यहां पर ये जो डेमोक्रेट पार्टी है उसकी एक तरह से मेजॉरिटी हो जाएगी सेनेट के अंदर, जो कि इस समय आप देखो तो उतना क्लियर मेजॉरिटी नहीं है। मतलब लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से यहां पर डेमोक्रेट्स को फायदा होगा और जो रिपब्लिकन पार्टी है उसको लॉस होगा। और इसीलिए डोनाल्ड ट्रंप जो है वो यहां पर इस मूव को कहते हैं कि नहीं, हम नहीं चाहते, और उनका कहना था कि अगर रिपब्लिकन पार्टी इसको फेवर में वोट करती है तो बहुत ही ज्यादा स्टूपिड होगा। तो ये सब पॉलिटिक्स है, बट आई होप कि इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में आपको सब कुछ लगभग समझ में आ गया होगा। जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं। बेसिकली हमारे देश के अंदर से क्वेश्चन है, यहां पर जो हाउस ऑफ पार्लियामेंट है, आपने देखा होगा कि कोई बिल स्टॉल हो जाता है, कोई प्रॉब्लम हो गया, बिल पास नहीं हो रहा है, तो उस केस में ज्वाइंट सिटिंग बुलाया जा सकता है। मतलब राज्यसभा लोकसभा दोनों के मेंबर साथ में बैठेंगे और वोटिंग करेंगे। तो यहां पर आपको बताना है कि ज्वाइंट सिटिंग का जो प्रोविजन है हमारे संविधान के अंदर वो कौन से देश से हमने लिया है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.